कहानी की शुरुआत में सबसे पहले हमें दिखाया जाता है एक बहुत घना जंगल, लेकिन अब उस जंगल में जंगली जानवर नहीं रह के वहाँ पे इंसानों का लाश पड़ा हुआ था। ये था समय World War 1 का। जर्मनी और फ्रांस के बीच यहाँ बहुत घनघोर युद्ध हो रहा होता है। जर्मनी के बहुत सारे सोल्जर वहाँ पे बहुत ही बेरहमी से मारे जा रहे थे। जब वहाँ पे सोल्जर लोग मारे जाते थे तो उनका बूट और कपड़ा ये सब खोल के निकाल लिया जाता था ताकि वो अगले को लड़ने में काम आ सके। फिर हमें दिखाया जाता है कॉलेज के कुछ स्टूडेंट, एक Paul नाम का बच्चा होता है उसमें। इन सभी स्टूडेंट का यहाँ पे कॉलेज खत्म हो गया होता है। इन सबको आर्मी में भर्ती किया जाता है ताकि ये अपने ज़मीन के लिए लड़ सके और अपने ज़मीन को बचा सके। World War 1 में सोल्जर कम हो रहे थे जर्मनी का, इसलिए स्टूडेंट लोग को भर्ती किया जा रहा था। Paul यहाँ पे अपने सारे ग्रुप के साथ काफ़ी मोटिवेटेड होकर जंग लड़ने जा रहा होता है और ये लोग काफ़ी खुश होते हैं। लेकिन कुछ ही समय बाद यहाँ पे इनका हंसी हमेशा के लिए छीनने वाला था। जंग का असली रूप क्या होता है ये इन्हें जाके पता चलता है जंग के मैदान में। बॉर्डर पे Paul अपने दोस्तों के साथ पहरा दे रहा होता है। इतने में एक गोली उसको आके लगती है सर पे, लेकिन वो हेलमेट काफ़ी मजबूत था जिस वजह से Paul वहाँ बच जाता है। फिर Paul का सीनियर वहाँ पे आके बोलता है कि अपना सर नीचे ही रख के पहरा दिया करो। रात में ही यहाँ पे बहुत ज़्यादा बमबारी हो जाती है Paul का जहाँ ड्यूटी था वहाँ पे। Paul यहाँ पे दब चुका होता है। सुबह उसके लोग उसको निकालते हैं। Paul यहाँ पे काफ़ी घबरा चुका था और वो जंग का असली चेहरा वो देख रहा था। उस खतरनाक से बमबारी में उसके कई सारे दोस्त वहाँ पे मारे जाते हैं। Paul अपने दोस्तों के डेड बॉडी के सामने जाके बहुत रोता है। World War 1 काफ़ी ज़्यादा लंबा चलता है। अब यहाँ पे ठंड का सीज़न आ चुका था, लेकिन लड़ाई अभी भी ख़त्म नहीं हुई थी। अब जर्मनी के जो लोग थे जिसमें Paul था, वो लोग सारे हमला कर देते हैं फ्रांस के एक अड्डे पे और वहाँ पे अपना कब्जा जमा लेते हैं वहाँ के सभी फ्रांसियन को मार के। Paul यहाँ पे किसी को मारता था तो उसको बहुत दया आ जाता था उस पर। फिर ये लोग उस फ्रांस के अड्डे पे कब्जा करके उनका खाना खा रहे होते हैं। इतने में वहाँ धरती हिलने लगती है। ये लोग काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं। जब ये लोग बाहर जाके देखते हैं तो वहाँ पे बहुत भयानक भयानक टैंक आ रहा होता है फ्रांस का। Paul और उनके सभी लोग यहाँ खूब गोली चलाते हैं टैंक पे, लेकिन टैंक को कुछ भी नहीं होता है। और वह जो फ्रांस का टैंक सब था इतना मजबूत था क्योंकि अमेरिका ने उसे दिया था। जब टैंक अपना गोला बरसाना चालू करता है, इनके बहुत सारे लोग मारे जाते हैं। Paul यहाँ पे बहुत ही मुश्किल से बच पाता है। टैंक यहाँ पे बॉर्डर क्रॉस कर जाता है और वह जर्मनी में आ जाता है। Paul यहाँ पे ग्रेनेड लेके टैंक के अंदर डाल देता है, जिस वजह से टैंक वहाँ पे ब्लास्ट हो जाता है। अब इनको टैंक से छुटकारा तो लगभग मिल गया था, लेकिन अब फ्रांस के बहुत सारे लोग आ रहे थे जिनके सामने Paul की सेना कुछ भी नहीं थी। Paul देखता है कि फ्रांस के जो लोग हैं वह उसके लोगों को जिंदा जला दे रहे हैं। उन सभी के पास बहुत ही आधुनिक हथियार है। Paul अपने आंखों से देखता है अपने लोगों को जलता हुआ। अब Paul और उसके कुछ बचे हुए साथी वहां से पीछे हट जाते हैं क्योंकि वो लोग सामना नहीं कर सकते थे उनका। Paul वहां से भागते भागते एक छोटा सा तालाब होता है, उसी पे गिर जाता है। वहां पे Paul छुपने की कोशिश करता है, लेकिन एक सैनिक देख लेता है फ्रांस का।
और वह Paul को मारने के लिए गन ले जा रहा होता है। इतने में Paul उसको छुरा से मार डालता है, लेकिन वो आदमी भी पूरी तरीका से मरा नहीं था। Paul उससे थोड़ा सा दूर जाके लेटा होता है। वो आदमी तड़प तड़प के मर रहा होता है। Paul को उस पर बहुत ज़्यादा दया आता है। फिर Paul उस आदमी के पास आता है और उसे मदद करने की कोशिश करता है, लेकिन इतना ज़्यादा छुरा भोंकने के बाद अब उसका बचना नामुमकिन था। Paul वहाँ पे उस सैनिक के जख्म पे दवा लगाता है, लेकिन वह सैनिक वहाँ मारा जाता है। Paul को उस सैनिक के पास से उसके फैमिली का फ़ोटो मिलता है। उस सोल्जर का बीवी का फ़ोटो और बेटी का फ़ोटो देख के यहाँ पे जो Paul होता है वो काफ़ी उदास हो जाता है। Paul को यहाँ पे काफ़ी बुरा लग रहा होता है कि उसने ये क्या कर दिया, लेकिन यह जंग का असली चेहरा होता है जो बड़े बड़े नेता लोग नहीं देख पाते हैं। Paul उस आदमी के चेस्ट पे सर रख के काफ़ी रोता है। फिर Paul जब अपने लोकेशन पे आता है बहुत मुश्किल से बच के, वहाँ पे Paul का बहुत करीब करीब का दोस्त था, वो तरफ तरफ के मर रहा होता है। Paul को पहले आर्मी में जाने का, देश के लिए बहादुरी ये सब करने का बहुत शौक था, लेकिन इस वर्ल्ड वार में Paul बहुत कुछ सीख जाता है। कोई भी जंग का असली चेहरा क्या होता है वो Paul यहाँ पे समझ जाता है। अब यहाँ पे बड़े बड़े नेता ये सब का मीटिंग होता है दोनों देशों का, और फिर यहाँ पे समझौता हो जाता है, मतलब जंग यहाँ पे बंद हो जाती है। अब रियल में दोस्तों World War 1 में 8.5 मिलियन सोल्जर मारे गए थे। अब दोस्तों यहाँ पे जंग खत्म हो गई थी। Paul और उसका एक दोस्त होता है वहाँ पे काफ़ी खुश हो रहा होता है। Paul का दोस्त वहाँ पे खूब दौड़ने लगता है खुशी के मारे, लेकिन अभी वो जख्मी था, जिस वजह से ज़मीन पे गिरने की वजह से उसे बहुत गहरा चोट आता है। Paul यहाँ पे अपने दोस्त को सहारा दे के ले जा रहा होता है। इतने में Paul को दिखाई देता है कि उसके देश के लोग यहाँ पे जश्न मना रहे हैं ट्रक पे। वो सभी लोग पार्टी कर रहे थे क्योंकि World War 1 यहाँ पे खत्म हो गया था। Paul उन सभी को रोकने की कोशिश करता है मदद मांगने के लिए, क्योंकि उसका दोस्त वहाँ पे जख्मी था, लेकिन वो ट्रक में मस्ती कर रहे लोग नहीं रुकते हैं, उसी के लोग उसी के लिए नहीं रुकते हैं। फिर Paul अपने दोस्त को कंधे पे लाद के हॉस्पिटल लाता है, लेकिन अब तक देर हो चुकी थी। यहाँ पे Paul का जो दोस्त था वो मर चुका था। Paul काफी उदास होता है और सीख जाता है कि दुनिया क्या होता है। फिर सभी सैनिक को एक जगह बुलाया होता है, उसमें Paul भी होता है। जो उसका लीडर होता है वो वहाँ पे भाषण दे रहा होता है कि वर्ल्ड वार 2 शुरू हो गया है, तुम लोग जाओ और लड़ो। अब फिर से Paul का ड्यूटी हो जाता है जंग में, फिर से Paul चला जाता है लड़ने के लिए। फिर से वही खून खराबा, चारों तरफ लाशें ही लाशें। Paul यहाँ पे बहुत ही बहादुरी से लड़ता है, लेकिन यहाँ पे एक सैनिक जो उसी के एज का होता है उसके साथ Paul यहाँ अंडरग्राउंड में गिर जाता है। Paul को उस सोल्जर पे दया आ रहा होता है, Paul उसको नहीं मारना चाहता है। इतने में जो Paul होता है उसको पीछे से आके एक सोल्जर मार देता है छुरा। जिस आदमी को Paul ने छोड़ दिया था उस आदमी को भी दया आता है Paul पे, लेकिन यह जंग है और यही जंग का असली चेहरा होता है। Paul यहाँ पे लगभग मरने वाला था, वो बहुत मुश्किल से सीढ़ी के ऊपर चढ़ता है और जहाँ पे उसके दोस्त ये सब मरे होते हैं वहीं पे जाके बैठ के यहाँ Paul भी मारा जाता है। फिर दिखाया जाता है Paul के डेड बॉडी के सामने एक बच्चा खड़ा होता है जो कि उसी के कॉलेज का जूनियर था। अब वह लड़ रहा होता है अपने देश के लिए और यही जंग का असली सच्चाई होता है। और इसी तरह ये कहानी यहाँ पे ख़त्म होती है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह की और भी वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।